बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Tak में। बात करते हैं पाकिस्तान क्रिकेट की, जहां पर babar azam white ball format के फिर से कप्तान बन गए हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अब आपको babar azam कप्तानी करते हुए दिखाई देंगे, यानी कि रोहित और बाबर एक बार फिर से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आमने सामने होंगे। लेकिन babar azam की कप्तानी को लेकर तरह तरह के रिएक्शन आ रहे हैं। पाकिस्तान में कोई सपोर्ट में है तो कोई कह रहा है कि babar azam को कप्तान क्यों बना दिया गया, shaheen afridi को अभी एक सीरीज में ही तो मौका मिला था। ऐसे में shahid Afridi पाकिस्तान के पूर्व कप्तान, दिग्गज क्रिकेटर, उनका कहना है कि babar azam को कप्तान बनाया जाना उन्हें सही नहीं लगा। अभी उन्हें कप्तानी पद से हटाया गया था, अब फिर कप्तान बना दिया गया। यहाँ पर shahid Afridi का कहना है कि मोहम्मद Rizwan एक विकल्प हो सकते थे, अगर फिर से किसी को कप्तान बनाया जा रहा है उससे बेहतर होता कि किसी दूसरे खिलाड़ी को कप्तानी सौंप दी जाती। खैर, अब babar azam को कप्तान बना दिया गया है तो उम्मीद करता हूं कि पाकिस्तान क्रिकेट और बेहतर होगा और अच्छा प्रदर्शन करेगा। तो मोहम्मद Rizwan के नाम का यहाँ पर जिक्र हुआ, लेकिन मोहम्मद Rizwan यहाँ पर कप्तान नहीं है, कप्तान है babar azam। मोहसिन नकवी नए पीसीबी चेयरमैन, उन्होंने ये फैसला लिया मीटिंग में और उनका कहना है कि babar azam ही पाकिस्तान के नए वाइट बॉल फॉर्मेट में कप्तान होंगे। टेस्ट की कप्तानी को लेकर अभी तक कोई फैसला नहीं है, क्योंकि शान मसूद को टेस्ट में कप्तान बनाया गया और अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तक पाकिस्तान को टेस्ट क्रिकेट नहीं खेलना है, तो देखना होगा आगे क्या होता है टेस्ट क्रिकेट को लेकर। लेकिन babar azam अभी वाइट बॉल फॉर्मेट के कप्तान बन गए और इनके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है T twenty world cup. babar azam की कप्तानी की बात करें तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इनकी टीम 2022 ऑस्ट्रेलिया में फाइनल में पहुंची थी और वहां फाइनल में ये टीम हार गई थी। वहां पर इंग्लैंड ने इनको फाइनल में हरा दिया था। तो यहाँ पर टेस्ट होगा babar azam की कप्तानी का भी कि वो किस तरीके का प्रदर्शन करते हैं, क्योंकि पिछले दो वर्ल्ड कप की कप्तानी अगर इनकी देखें तो जो 2021 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ वहाँ इनकी टीम सेमीफाइनल में पहुंची। उस टूर्नामेंट में इन्होंने भारत को हराया था। 2022 में भारत को नहीं हरा पाए, लेकिन फाइनल खेले, तो उस हिसाब से इनकी टी ट्वेंटी कप्तानी ठीक रही है। ट्रॉफी नहीं जीत पाए, लेकिन दोनों बार नॉकआउट में लेकर चले गए। लेकिन जो पिछले साल 50 ओवर का वर्ल्ड कप खेला गया था वहां पर babar azam सवालों के घेरे में आए थे, वहां पर उनकी कप्तानी बल्लेबाजी पर सवाल थे। तो अभी ये है कि babar azam नए टी ट्वेंटी कप्तान, वनडे कप्तान, shaheen afridi जिनकी कप्तानी में टीम न्यूजीलैंड गई थी वहां पर सीरीज हार गई थी और अब न्यूजीलैंड की टीम से अपने घर में खेलेगी पाकिस्तान की टीम। तैयारियां चालू हैं इनकी, कुछ खिलाड़ी देखे जा रहे हैं नए जो आकर टीम में खेले, कुछ ऐसे खिलाड़ी जो टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट हो। पीएसएल पर पूरा ध्यान रखा जा रहा है। shaheen afridi की बात करें तो उनका खुद का परफॉर्मेंस पीएसएल में उतना अच्छा नहीं रहा था, बाकी उनकी कप्तानी में टीम टी ट्वेंटी सीरीज हारी गई थी, तो मे बी उस वजह से उनके ऊपर ये फैसला थोड़ा ज़्यादा कड़ा लिया गया। बाकी babar azam अब देखना दिलचस्प होगा कि वो किस तरीके से इस टीम को उठाते हैं। ज़रूर कुछ मतभेद होंगे, कोई क्या कहेगा आगे आकर, ये देखना दिलचस्प होगा, लेकिन उससे ज़्यादा दिलचस्प होगा कि कौन प्रदर्शन कैसा करता है, babar azam खुद कैसा प्रदर्शन करते हैं, वो बैटिंग ऑर्डर क्या babar azam को वापस मिलेगा जिसमें वो टी ट्वेंटी में पहला खेला करते थे, या फिर वो नंबर तीन पर आपको दिखाई दे सकते हैं फिर से। तो आप लोगों को क्या लगता है कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Sports Tak को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी दबाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए Sports Tak ऐप।